नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूपीएससी अड्डा 247 पे। देखिए, जियोपॉलिटिकली बहुत से इशू प्रेजेंट टाइम पे डिस्कस किए जा रहे हैं, लेकिन उनमें से एक इशू जो है काफ़ी ज़्यादा हाइपर हो चुका है रिसेंटली, आज के दिन स्पेसिफिकली। अब ये जो इशू है ये चाइना और यूएसए के बीच में चल रहा है और यहाँ पर रेडी फॉर वार का जो स्टेटमेंट है वो आया है चाइना की तरफ से यूएसए को। एक तरीके से चाइना ने यूएसए को वार्न किया है, चेतावनी दी है और इसी वजह से कई लोग ये भी बोल रहे हैं कि इस एक स्टेप की वजह से शायद दोनों देशों में युद्ध भी पॉसिबल हो सकता है। यहाँ पर आप कुछ न्यूज़ देखिए उससे पहले कि हम इस इशू को समझें, न्यूज़ को समझना ज़रूरी है। देखिए, नैन्सी पेलोसी ये taiwan विजिट पर जाने वाली है। नैन्सी पेलोसी कौन है? ये अमेरिका के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की जो स्पीकर हैं वो है और काफ़ी एक तरीके से डेवलप पर्सनैलिटी आप मान सकते हैं इन द यूएसए। अब ये एशिया टूर के ऊपर है और अब ये taiwan विजिट कर सकती है। इसी वजह से US will pay the price if speaker visit Taipei, ये चाइना ने स्टेटमेंट दिया है। और आप इस स्टेटमेंट को अगर ध्यान से देखेंगे तो आप समझ सकते हैं कि चाइना इस पर्टिकुलर इशू को लेकर कितना ज़्यादा सीरियस है। और इसी बीच में taiwan जो है वो भी वार के लिए प्रिपेयर कर रहा है, मिलिट्री एक्सरसाइज कर रहा है, नेवी एयरफोर्स सब कुछ हाई अलर्ट के ऊपर है प्रेजेंट टाइम पे। taiwan में भी है और चाइना में भी है। चाइना के कुछ जो वार जो जेट्स हैं वो taiwan के डिफेंस जोन में देखे गए हैं। उसी के अलावा यदि हम अमेरिका की बात करें तो अमेरिका ने भी चाइना को एक तरीके से काफ़ी कड़ी चेतावनी दी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, US warns China against turning Nancy Pelosi Taiwan visit into a crisis. तो ये क्राइसिस बन सकता है यूएस के अनुसार अगर चाइना इसके ऊपर कुछ गड़बड़ी करता है तो। अब देखिए, यहाँ पर इस पर्टिकुलर इशू को समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है और हम इस वीडियो में इसी को डिस्कस करने वाले हैं। काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा, इसे प्रेजेंट करता हूं मैं। मेरा नाम है Sourabh Swami. साथ ही एक न्यूज़ में आपको ये भी देना चाहूँगा कि चार यूएस वारशिप जो है वो डिप्लॉय कर दी गई है ईस्ट ऑफ taiwan में amid the row of Nancy Pelosi trip. और ये जो वारशिप्स हैं काफ़ी डेवलप वारशिप्स हैं और ये taiwan के ईस्टर्न पार्ट में डिप्लॉय हो चुकी है रिसेंटली। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि यदि आप यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो तीन अगस्त यानी कल से जो complete foundation morning live batch है वो शुरू हो जाएगा for the pre plus mains plus C SAT. Bilingual ये कोर्स है, आप 23-24 के लिए इस कोर्स को एनरोल कर सकते हैं। काफ़ी मिनिमल प्राइस में आपको ये कोर्स देखने को मिलेगा। साथ ही यदि आप स्टेट पीसीएस की भी तैयारी करना चाहते हैं, चाहे फिर वो एमपीपीएससी हो, यूपीपीएससी हो, जेकेपीएस हो और एचपीएससी हो, किसी भी स्टेट पीसीएस की आप तैयारी करना चाहते हैं, यहाँ पर कोर्सेज जो हैं अवेलेबल हैं, तो आप इनकी तैयारी कर सकते हैं। आपको अड्डा 247 जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड करना है और अपनी तैयारी को आप और भी ज़्यादा बूस्टअप कर सकते हैं। प्रेजेंट टाइम पे ऑस्पिशियस जो अगस्त ऑफर है वो अड्डा 247 के ऊपर चल रहा है, तो 77% का आपको डायरेक्ट डिस्काउंट मिलेगा यदि आप ये जो वाई फाइव सेवन टू जो कोड है वो अप्लाई करते हैं तो किसी भी कोर्स को परचेज करने के लिए, चाहे फिर वो यूपीएससी का हो, एसएससी का हो, बैंकिंग का हो, कोई भी कोर्स यदि आप परचेज करते हैं तो आपको 77% का डिस्काउंट मिलेगा। आपको ये कोड शायद नहीं दिख पा रहा होगा। ये जो कोड है Y572 कोड, अगर आपको डिस्काउंट चाहिए किसी भी कोर्स को एनरोल करने के लिए तो आपको ये जो कोड है ये अप्लाई करना होगा। चलिए आगे चलते हैं। देखिए, वैसे भी प्रेजेंट टाइम पे taiwan को लेकर अमेरिका और चीन के बीच में एक बार फिर जो टेंशन है काफ़ी ज़्यादा हाइपर हो चुकी है। मुद्दा क्या है? मुद्दा है अमेरिकी प्रतिनिधित्व सभा, मतलब हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के जो अध्यक्ष हैं, जो स्पीकर हैं नैन्सी पेलोसी, वो आज से taiwan यात्रा संभावित कर चुकी हैं। अभी कुछ दिनों पहले एक ट्वीट इन्होंने किया था, आई I mean mean, कुछ दिनों पहले नहीं, अभी चौवालीस मिनट पहले ही इन्होंने एक ट्वीट किया है कि ये मलेशिया के डेलीगेशन से मिली है और मलेशिया के बाद में मलेशिया से जो न्यूज़ आई थी उससे पहले ये सिंगापुर में थी और अब ऐसा कहा जा रहा है कि शाम को या रात तक ये शायद taiwan जो है वो पहुंचने वाली है। ताइपे सिटी में इनका जो जेट है वो लैंड करेगा। तो इस पर्टिकुलर इशू को लेकर दोनों के बीच में टेंशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। दोनों कौन? अमेरिका और china. अगर चीन ने इस बारे में अमेरिका को धमकी दी है तो अमेरिका ने भी कमर कस ली है, ये भी आप समझ सकते हैं। अब देखिए, अभी हाल ही में जो न्यूज़ हमारे सामने आई थी अभी कुछ घंटे पहले, तो नैन्सी पेलोसी जो है वो सिंगापुर में थी। उसके बाद में अभी जो इन्होंने ट्वीट किया है ये मलेशिया में है और अब ये आज रात तक शायद taiwan की धरती पर पहुंच सकती है। इसी वजह से ये जो क्राइसिस है, ये जो इशू है, ये प्रेजेंट टाइम पे काफ़ी ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा है जियोपॉलिटिकली बहुत सारे देशों के अंदर। और इवन देखिए यहाँ पर सैन फ्रांसिस्को जो अमेरिका के शहर है वहाँ पर भी इसका विरोध किया जा रहा है। Nancy Pelosi cancel the trip to Taiwan. कुछ चीनी प्रतिनिधित्व वाले जो लोग अमेरिका में रहते हैं वो यहाँ पर सड़कों पर जो विरोध है वो कर रहे हैं, क्योंकि इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा टेंशन्स बढ़ सकती हैं, वार की सिचुएशन जो है वो बन सकती है। वैसे भी देखिए, china taiwan को अपना स्वायत्त क्षेत्र मानता है, इसलिए वह पेलोसी की यात्रा का वैसे भी बहुत बड़ा विरोध कर रहा है, कड़ा विरोध कर रहा है। पेलोसी जो है वो 25 साल में taiwan पहुंचने वाले शीर्ष अमेरिकी अधिकारी बनने वाली है। आप ये मान सकते हैं, इससे पहले 1997 में एक अमेरिकी अधिकारी ने taiwan विजिट किया था, उसके बाद में अब नैन्सी पेलोसी जो है वो शीर्ष अधिकारी हैं, क्योंकि इनका ओहदा काफ़ी बड़ा है अमेरिका में। अब ये taiwan विजिट करने वाली है। चीन उनके इस दौरे से इतना परेशान है कि पिछले हफ्ते शी जिनपिंग ने खुद प्रेसिडेंट बिडेन को कॉल करके इसके बारे में चेतावनी दी थी और कहा यह भी जा रहा है कि जिनपिंग ने अमेरिका को इसके लिए अप्रत्याशित परिणाम की चेतावनी जो है वो दी है, मतलब अनएक्सपेक्टेड कॉन्सिक्वेंसेस आप झेल सकते हैं यदि ऐसा होता है तो। और चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने यह भी कहा है कि उन्होंने अमेरिका को फिर से चेतावनी दी है कि अगर पेलोसी taiwan पहुंचती है तो पीपल्स लिबरेशन आर्मी जो है वो चुप नहीं बैठेगी। तो एक तरीके से वार थ्रेटन करने की जो सिचुएशंस है वो हमारे सामने आ रही हैं। इसी को लेकर जो चेतावनियां हैं वो भी दोनों देशों के बीच में जारी की जा चुकी है। आप एक सिंपल सा सवाल ये भी पूछ सकते हैं कि चीन जो है इनकी यात्रा का इतना विरोध क्यों कर रहा है। देखिए, चीन अपनी टेरिटरी मानता है taiwan को। अगर ये taiwan विजिट करती है तो और दुनिया में हमेशा के लिए आप ये मान सकते हैं कि चीन की धज्जियां उड़ सकती है जियोपॉलिटिकली, क्योंकि लोग ये समझेंगे, मतलब कुछ देश ये मानेंगे कि वास्तव में अब चाइना के कंट्रोल से बाहर है taiwan, इसी वजह से अमेरिका का कोई प्रतिनिधित्व है वो वहां पर जाके विजिट कर लिया। इसी वजह से आप ये समझ सकते हैं कि taiwan ये जो कदम है ये नहीं उठाना चाहता, मतलब taiwan इस पर्टिकुलर इस स्टेप से काफ़ी ज़्यादा परेशान है। इसी वजह से आप शायद ये मान सकते हैं कि चाइना इतने बड़े जोरों शोरों से इस पर्टिकुलर स्टेप का विरोध कर रहा है। देखिए, माना यह भी जा रहा है कि अमेरिका ने इसकी ये जो एशिया टूर कर रही है नैन्सी पेलोसी, इसका कोई ऑफिशियल जो अनाउंसमेंट है वो नहीं किया है, लेकिन अमेरिकी सेना ने taiwan सीमा के पास में जापान और उसके द्वारा नियंत्रित जो गुआम द्वीप है उसमें विमान वाहक जो लड़ाकू जेट है वो तैनात कर दिए हैं। और नैन्सी पेलोसी अमेरिकी राष्ट्रपति के पद पर राष्ट्रपति जो बाइडेन और उपराष्ट्रपति कमला हैरिस के बाद में तीसरे स्थान पर आती है, मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट थर्ड पर्सनालिटी आप मान सकते हैं इन द यूएसए। और 1997 के बाद में वह taiwan की यात्रा करने वाली सर्वोच्च अमेरिकी अधिकारी होंगी। अब देखिए, माना यह भी जा रहा है कि ये जो पीपल्स लिबरेशन आर्मी है वो नैन्सी पेलोसी की संभावित यात्रा को रोकने के लिए चाइन चाइनीज जो जेट्स हैं, चाइनीज जो आर्मी है वो अपने फाइटर जेट्स और युद्धपोत जो वारशिप्स हैं उनकी मदद से अभ्यास कर रही है। यहाँ पर आप ये ट्वीट भी देख सकते हैं, ग्लोबल टाइम्स का ये पर्टिकुलर ट्वीट है जो माउथ पीस है कहाँ पे, जो चाइनीज़ गवर्नमेंट है उसका। तो इन्होंने एक वीडियो भी जारी किया है कि चाइना किस तरीके से, चाइना की जो पीएलए है के जो सोल्जर्स हैं वो किस तरीके से प्रिपेयर कर रहे हैं। यहाँ पर किसी का पर्टिकुलर जो नाम है वो नहीं लिया गया है, लेकिन ये जो पर्टिकुलर ट्वीट है वो रिसेंटली शेयर किया गया था। और ये भी कहा जा रहा है कि पीएलए जो है वो इसका पूरा विरोध करेगा और पूरी तैयारी जो पूरी तैयारियां जो है वो चाइना ने इस पर्टिकुलर चीज़ के लिए कर ली है। और चाइनीज़ वारशिप जो है उस मीडियन रेखा पर जमा हो रहे हैं जहां से taiwan की सीमा जो है वो शुरू होती है। और चीन के थिएटर कमान ने ये चेतावनी दी है कि हम युद्ध के लिए तैयार हैं। इसी बीच अमेरिका के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जो एनएसए हैं, जिनका नाम है जॉन किर्बी, उन्होंने भी चेतावनी दी है कि चीन इस यात्रा को संकट या संघर्ष में ना बदले। और अकॉर्डिंग टू एक्सपर्ट्स चाइना क्या कर सकता है? देखिए, अकॉर्डिंग टू एक्सपर्ट्स चाइना अपने फाइटर जेट को taiwan की, taiwan या जो मीडियन लाइन है उसके ऊपर से उड़ा सकता है। अब देखिए, मीडियन लाइन जो है वो चीन और taiwan के बीच विवाद को रोकने के लिए 1954 के अंदर अमेरिका द्वारा विकसित एक बफर जोन है। चीन ने पिछले साल इस सीमा रेखा को मानने से इनकार कर दिया था और आज चीन ने चेतावनी देने के लिए अपने कई विमानों को इस मध्य रेखा पर उड़ाया है।
अब अगर चीन अपना फाइटर जेट जो है taiwan के ऊपर से उड़ाता है तो ये काफ़ी तनाव या फिर भड़काने वाला कदम आप चाइना की तरफ से मान सकते हैं। तो देखिए अभी तक कोई हुआ नहीं है, लेकिन आज नैन्सी पेलोसी जो है रात तक शायद taiwan विजिट पर रहेंगी और इसी बीच हमें देखना होगा कि क्या स्टेप जो है वो चाइना लेता है और क्या स्टेप जो है वो अमेरिका लेता है। क्या वार हो सकता है, क्या यहाँ पर एक्सरसाइज हो सकती है, मिसाइल दागी जा सकती है, कुछ भी हो सकता है दोस्तों। अब यहाँ पर हमको अपडेट रहना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो I hope आपको ज़रूर कुछ नया जानने को मिला होगा। इसी तरह के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम मिलते रहेंगे। धन्यवाद।